हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ फटाफट से बन जाने वाली बहुत ही healthy नाश्ते की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसे आप सिर्फ पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आप भी kam Tel का कुछ healthy खाना चाहते हो तो एक बार इस नाश्ते को बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। आप इसे वेट लॉस में भी बनाकर खा सकते हैं। चलिए तो फटाफट से बनाना हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने एक मिक्सिंग बाउल लिया है और आधा कप यहाँ पर हम बारीक वाली सूजी लेंगे। अगर आपकी सूजी मोटी हो तो उसे मिक्सी के जार में एक बार चला लीजिएगा। तो ये देखिए, बिल्कुल बारीक हमने सूजी यहाँ पर यूज़ की है और उतना ही हम बेसन लेंगे। तो जिस कप से हमने सूजी ली है उसी कप से आधा कप हमने बेसन लिया है और आधा ही कप इसमें हम पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसे बहुत अच्छे से मिक्स करिए जिससे बेसन में जो भी लम्स हों वो निकल जाएं। तो ये देखिए, सूजी और बेसन का एक स्मूथ सा बैटर बनकर तैयार हो गया। और अभी ये गाढ़ा है तो इसमें आधा ही कप पानी हम और डाल देते हैं और वापस से एक बार इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसमें हमने सूजी का यूज़ किया है तो इसे रेस्ट पर भी रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि सूजी पानी सोख करती है। तो ये बैटर बनकर तैयार हो गया। तो 10 मिनट के लिए इसे हम रेस्ट पर रख देते हैं और तब तक हम एक चटनी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर चटनी वाला हमने जार लिया है, इसमें हरा धनिया डालेंगे। तो धनिया को पहले से ही धुलकर हमने साफ़ कर लिया है और इसी में सात से आठ लहसुन की कलियाँ, अगर आप लहसुन नहीं खाते हो तो लहसुन स्किप कर दीजिएगा। एक हरी मिर्च को भी छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर डाल देते हैं और साथ में डालेंगे दो चम्मच दही। दही की जगह आप एक चम्मच नींबू का रस भी डाल सकते हैं। नमक डालेंगे तो नमक आप स्वाद के अनुसार डालिएगा और दो से तीन चम्मच पानी डालकर इनको हम पीस लेंगे। तो ये देखिए, चटनी बनकर हमारी तैयार हो गई। तो एक बाउल में इसको हम निकाल लेते हैं और हमारे सूजी और बेसन के बैटर को भी रखे दस मिनट हो गए हैं और ये देखिए, बैटर थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, सूजी अच्छे से हमारी फूल गई है। और अब इसमें हम एक तड़का लगाएंगे जिससे जो नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा tasty बनेगा। तो एक चम्मच हमने गरम तेल लिया है, इसमें एक छोटी चम्मच सरसों दाना डालेंगे और दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, आधा इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके हमने डाल दिया है। दोनों चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। ये चीज़ें जलनी नहीं चाहिए, इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। तो ये देखिए, दोनों चीज़ें अच्छे से भुन चुकी हैं। तो नाश्ते को हम बेसन से बना रहे हैं, इसलिए इसमें थोड़ी सी हमने हींग डाल दी है। तीन से चार करी पत्ते हमने बारीक काट कर डाल दिए हैं और ये तड़का हमारा बनकर तैयार हो गया। सभी को अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है और सूजी बेसन के बैटर में इस तड़के को डाल देंगे। और नाश्ते को healthy बनाने के लिए यहाँ पर कुछ सब्जियाँ ली हैं, तो एक गाजर ग्रेट करके ली है, आधी छोटी शिमला मिर्च बारीक कटी हुई और कटा हुआ हरा धनिया। सभी सब्जियों को डाल देते हैं। अब कुछ मसाले डालते हैं तो चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स, आप लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं और आधी ही चम्मच इसमें हम नमक डाल देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर प्याज को भी छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर डाल सकते हैं, पर आज हमने इस नाश्ते में प्याज नहीं डाला है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो सब्जियां डालने से बैटर जो है थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, तो आधा ही कप इसमें पानी हम और डाल देते हैं और एक बार वापस से इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो नाश्ते का बैटर बनकर बिल्कुल तैयार हो गया। तो ये देखिए हमने आपको दिखा रहे हैं, ये देखिए। तो आज इस नाश्ते को हम बिना सोडा, बिना दही और बिना इनो के बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए फटाफट से नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर डोसे वाला हमने तवा लिया है, इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल को पूरे तवे पर अच्छे से हम फैला लेते हैं। और पहले तवे को तेज़ गरम करेंगे, उसके बाद गैस की फ्लेम लो कर देंगे और इस पर बैटर डालेंगे। तो तकरीबन तीन बड़े चम्मच हमने बैटर डाल दिया है और आपके तवे पर डिपेंड करता है कि कितने चम्मच बैटर आपके तवे पर जाएगा। तो इसको पूरे तवे पर अच्छे से फैला लिया है हमने और गैस की फ्लेम इस समय हम मीडियम कर देंगे। मीडियम से हाई फ्लेम पर ही इसे हम सेकेंगे, क्योंकि जो बैटर है हमारा नाश्ते का वो पतला है। अगर आप इसे लो फ्लेम पे सेकेंगे तो इसे बहुत टाइम लगेगा। तो ये देखिए ऊपर से ये ड्राई हो चुका है, तो इसे चारों तरफ तवे को घुमाते हुए हम अच्छे से सेक लेंगे, क्योंकि गैस की जो फ्लेम होती है वो बीच में जाती है और पूरे तवे पर ये अच्छे से नहीं लगती। तो इसे आप घुमा के सेकेगा। और ये देखिए हम आपको दिखा रहे हैं, बिल्कुल भी ये तवे पर चिपका नहीं है और ऊपर से बिल्कुल जब ड्राई हो जाए तो इसे धीरे से हम पलट लेंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। आप चाहें तो दूसरी साइड से भी इस पर तेल लगा सकते हैं। और ये देखिए हम आपको दिखा रहे हैं कितना क्रिस्पी बना है ये। तो दूसरी साइड से भी कुछ सेकेंड के लिए इसे हम सेंक लेंगे और इसको अब हम दोबारा से पलट देते हैं। दूसरी साइड से इसे ज़्यादा सेंकना नहीं है। तो ये देखिए दूसरी साइड से भी हमारा नाश्ता बहुत अच्छे से सिक चुका है और ये कितना क्रिस्पी बना है ये तो आपको देखने से ही पता चल रहा है। तो ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया और बाकी का जो नाश्ता है वो भी बिल्कुल इसी तरह से बनाकर हम तैयार कर लेंगे। एक नाश्ता हम आपको और बनाकर दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी कैसी लग रही है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और यदि आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हो तो प्लीज़ उन्हें लाइक और शेयर भी ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो ये देखिए दूसरा नाश्ता भी बनकर तैयार हो गया।
तो नाश्ता हमारा बनकर तैयार है और इसे हम चटपटी सी धनिया की चटनी के साथ सर्व करेंगे। आप इसे ब्रेकफास्ट में, शाम की चाय के साथ या बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। वेट लॉस में भी आप इसे खा सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty होते हैं और इसे हमने Suji aur besan से बनाया है, जिससे ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी हैं। उम्मीद है ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.